दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाला है। रीज़न उसके पीछे बहुत ही सिंपल सा है। टेन थाउज़ेंड रुपीज़ से लेके फिफ्टीन थाउज़ेंड रुपीज़ की रेंज के बीच में जो टॉप फाइव स्मार्टफोन्स मैं आपको बताने वाला हूँ, उनमें से चार मैंने खुद अपने प्राइमरी सिम के साथ इस्तेमाल करे हुए हैं। तो एक्सट्रीम टेस्टिंग उन सभी स्मार्टफोन्स की कर चुका हूँ मैं। एक को मैं नहीं कर पाया हूँ, उसको बहुत जल्दी कर लूँगा। दूसरी बात यह है कि मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि दस हज़ार रुपये से लेके पंद्रह हज़ार रुपये की रेंज के बीच में आज की तारीख में क्या क्या नहीं अवेलेबल है। फाइव जी स्मार्टफोन लेना चाहते हो तो वो आपको मिल जाएगा। Super AMOLED display, higher refresh rate, gaming smartphone, camera centric smartphone, बहुत ही कमाल धमाल ऑप्शन आपको मिलने वाले हैं। तो मेरा नाम है संदीप, चैनल का नाम है tech vani और शुरुआत करते हैं सबसे पहले स्मार्टफोन के साथ जो है Redmi Note 10। और इस स्मार्टफोन को पर्सनली मैंने काफी टाइम तक इस्तेमाल किया है। लुक्स की बात करूं तो बहुत ही कमाल के लुक्स आपको यहां पर देखने को मिल जाते हैं और साथ ही मिल जाती है एक सुपर AMOLED Display. और इस फोन की डिस्प्ले का एक्सपीरियंस यार बहुत ही जबरदस्त है। दोस्तों, स्क्रीन का साइज 6.43 इंचेस है और ट्वेंटी इज टू नाइन के एस्पेक्ट रेशियो पे आता है। काफी हैंडी है, एक हाथ से आप बड़े आसानी से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लाइट वेट स्मार्टफोन है, उसके बावजूद 5000 mAh की बैटरी आपको यहां पर मिल जाती है विद 33 वॉट का fast charger in the box. Type C connectivity यहां पर है और एक काफी दमदार क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 678 का प्रोसेसर है। और अगर मैं बात करूं कैमरे की तो रियर में आपको क्वाड कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाता है। 48 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है। दोनों के ही रिजल्ट्स काफी अच्छे आपको देखने को मिल जाते हैं। बाकी दो दो मेगापिक्सल के दो और कैमरे हैं जिनके बारे में मैं बात नहीं करना चाहूंगा। सेल्फी की बात करूं तो 13 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा आपको यहां पर देखने को मिल जाता है। चार जीबी रैम और चौसठ जीबी स्टोरेज वाला वेरिएंट तेरह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए का है। बिंदास आप इसके लिए जा सकते हैं। दो फोर जी की सिम लगाने के बाद भी अलग से डेडिकेटेड माइक्रो एसडी कार्ड का स्लॉट है, जहां पर मेमोरी कार्ड लगाकर पाँच सौ बारह जीबी तक स्टोरेज को बढ़ाया भी जा सकता है। One of the best buy under fifteen thousand rupees. और अब बात कर लेते हैं दूसरे नंबर के स्मार्टफोन की, जो है Moto G40 Fusion। यहां पर आपको चार जीबी रैम और चौसठ जीबी स्टोरेज वाला वेरिएंट fourteen thousand four hundred ninety nine rupees का देखने को मिल जाता है। 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा आपको यहां पर मिलेगा with 8 megapixel ultra wide angle lens और 16 मेगापिक्सल का आपको फ्रंट कैमरा भी देखने को मिल जाता है। दोस्तों, इस फोन के अंदर आपको एक 6.78 इंचेस की बड़ी डिस्प्ले देखने को मिलती है और साथ ही जो डिस्प्ले है वो 120 हर्ट्ज के हायर Refresh रेट के साथ आती है। कमाल का एक्सपीरियंस होगा अगर आप यहाँ पर गेमिंग वगैरह भी करते हैं, क्योंकि जो प्रोसेसर है वो बहुत दमदार है, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 732G और साथ ही स्टॉक एंड्रॉइड के तो क्या ही कहने, मतलब आपको बहुत ही नीट एंड क्लीन एक्सपीरियंस होने वाला है। यहाँ पर मेरा एक सजेशन है, अगर आप पंद्रह हज़ार में पाँच सौ रुपये और जोड़ सकते हैं तो बहुत ही किलर डील आपको यहाँ पर मिल रही है। छह जीबी रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज वाला वेरिएंट है, वो सिर्फ पंद्रह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का मिल रहा है। तो मेरी छोटी सी राय ये है कि एक हज़ार रुपये एक्स्ट्रा खर्च करके आप छह जीबी रैम एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज वाले वेरिएंट के लिए चले जाइएगा।
आप निराश नहीं होंगे अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए कोई स्मार्टफोन लेने का प्लान कर रहे हैं। अब बात कर लेते हैं तीसरे स्मार्टफोन के बारे में जो है सैमसंग की तरफ से, और यहाँ पर आपको सुपर AMOLED Display तो देखने को मिल ही जाएगी 90 हर्ट्ज के Refresh रेट के साथ। बहुत ही अच्छा कैमरा और दमदार बैटरी भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। मैं बात कर रहा हूं Samsung Galaxy M32 की, जहां पर चार जीबी रैम और चौसठ जीबी स्टोरेज वाला वेरिएंट fourteen thousand nine hundred ninety nine rupees का मिलता है। दोस्तों यहाँ पर 6.4 इंचेस की सुपर AMOLED Display आपको देखने को मिलेगी 90 हर्ट्ज के Refresh रेट के साथ, साथ ही 800 निट्स की ब्राइटनेस है, तो आउटडोर या इंडोर कहीं पर भी आप इस्तेमाल करें आपको कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। 90 हर्ट्ज का Refresh रेट है तो कहीं ना कहीं यूआई भी आपको काफी अच्छा देखने को मिलेगा। बात करूं कैमरे की तो 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, साथ ही 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस और 20 मेगापिक्सल की दमदार सेल्फी। और सैमसंग के जो कैमरा है वो काफी अच्छी परफॉर्मेंस आपको देते हैं। सोने पे सुहागा यहाँ पर आपको 6000 mAh का बड़ा बैटरा देखने को मिल जाता है। डेढ़ से दो दिन बहुत ही आराम से स्मार्टफोन आपका निकाल देगा। 15 वोट का फास्ट चार्जर आपको बॉक्स के अंदर देखने को मिलता है, लेकिन ये स्मार्टफोन सपोर्ट करता है 25 वॉट तक की फास्ट चार्जिंग को। मीडियाटेक का हीलियो जी एटी का प्रोसेसर आपको इस सैमसंग के स्मार्टफोन के अंदर देखने को मिल जाएगा, जो कि डे टू डे यूज के लिए काफी अच्छा है। हैवी ड्यूटी गेम आप यहाँ पर प्ले नहीं कर सकते हैं। एंड्रॉइड 11 का सपोर्ट सैमसंग के वन यूआई के साथ और साथ ही नॉक्स सिक्योरिटी का सपोर्ट। चार जीबी रैम, चौसठ जीबी, चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए के अंदर Samsung Galaxy M32 आप इसके लिए भी जा सकते हैं, बहुत ही अच्छी ये चॉइस हो सकती है। और बात करता हूं चौथे नंबर के स्मार्टफोन की, जो कि मैं बोलूंगा कि बहुत अंडररेटेड रहा, अच्छा स्मार्टफोन है। आप यहां पर हाई जो सेटिंग्स हैं उसके अंदर BGMI खेल सकते हैं। सुपर AMOLED Display आपको यहां पर देखने को मिल जाता है। पंद्रह हजार रुपए से नीचे की प्राइस रेंज है। इतना ज्यादा हाइप क्रिएट नहीं कर पाया, लेकिन फोन बहुत ही अच्छा है। Realme 8 की मैं बात कर रहा हूं, जहां पर 6.4 इंचेस की सुपर AMOLED Display आपको देखने को मिलेगी with 180 hertz touch sampling rate, चार जीबी रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज वाला वेरिएंट चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का है। एक अच्छी बात आपको बताऊं, UFS 2.1 की स्टोरेज है, तो अच्छी खासी परफॉर्मेंस आपको यहां पर देखने को मिल जाएगी। साथ ही Gaming प्रोसेसर आपको यहां पर देखने को मिल जाता है मीडियाटेक का हीलियो जी नाइन्टी फाइव। कैमरा भी काफी दमदार है, 64 megapixel plus 8 megapixel plus 2 plus 2 rear में और 16 मेगापिक्सल की पंच होल के अंदर सेल्फी। ये फोन आता है पाँच हजार एम एच की बैटरी के साथ और 30 वॉट का सुपर डार्ट चार्जर आपको बॉक्स के अंदर ही देखने को मिल जाएगा। दोस्तों इसकी ऑडियो भी काफी अच्छी है, मैंने पर्सनली इस फोन को इस्तेमाल करा तो मैं जानता हूँ। हाई रेस ऑडियो आपको यहाँ पर देखने को मिलती है, तो Gaming वगैरह कर रहे हैं या फिर वीडियोस वगैरह देख रहे हैं तो उसके अंदर भी काफी अच्छा एक्सपीरियंस आपका होने वाला है। और क्योंकि फोन का साइज जो है वो काफी कंफर्टेबल है तो इन हैंड फील भी आपको काफी अच्छी आने वाली है। अब बात कर लेते हैं नंबर पांच स्मार्टफोन की, जो कि एक 5G डिवाइस है। वैसे इसका प्राइस पंद्रह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए है, छह जीबी रैम चौसठ जीबी स्टोरेज वेरिएंट का। मैं बात कर रहा हूं Realme Narzo 30 Pro का, लेकिन अभी बैंक ऑफर्स वगैरह मिला के ये आपको 10 टू 20 परसेंट तक के डिस्काउंट पे देखने को मिल रहा है, तो इजीली आपको पंद्रह हजार रुपए से नीचे मिल जाएगा। काफी अच्छी डील है, बहुत ही दमदार प्रोसेसर आपको यहां पर देखने को मिलता है मीडियाटेक डायमेंसिटी 800U।
दोस्तों 6.5 इंचेस का full HD plus punch hole display तो आपको यहाँ पर देखने को मिल ही जाता है, साथ ही 120 हर्ट्ज की हायर Refresh रेट भी देखने को मिल जाती है और 180 हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट भी मिल जाएगा। कैमरे की बात करूं तो रियर में ट्रिपल कैमरा है 48 प्लस 8 प्लस 2 और फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल की सेल्फी मिल जाती है। ये फोन आता है 5000 mAh की बैटरी के साथ और under 200 ग्राम का वेट भी आपको मिलता है। 5G के ऑलमोस्ट सभी बैंड आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, तो एक तरह से फ्यूचर रेडी स्मार्टफोन है। पंद्रह हजार रुपए के आसपास का बजट है और एक फ्यूचर रेडी स्मार्टफोन लेना चाहते हैं जिसमें दमदार प्रोसेसर हो, अच्छा कैमरा हो, हायर Refresh रेट आपको देखने को मिले, definitely Realme Narzo 30 Pro 5G के लिए आप जा सकते हैं। ये थे वो पांच स्मार्टफोन जो आज की तारीख में मेरी पसंद है पंद्रह हजार रुपए से नीचे की प्राइस रेंज पे। अगर आप किसी और रेंज के अंदर भी वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और इसी तरीके की वीडियोस देखने के लिए चैनल को Subscribe और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो के अंदर।